आंगनबाड़ी सेविका सहायिका चयन मार्गदर्शिका 2019 समेकित बाल विकास सेवाएँ अंतर्गत ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्र हेतु ये बिहार सरकार द्वारा निर्देशित ये मार्गदर्शिका है। आंगनबाड़ी सेविका सहायिका चयन मार्गदर्शिका 2019 आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के चयन हेतु पूर्व में निर्गत की गई मार्गदर्शिकाओं को विलोपित करते हुए ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्र में आंगनबाड़ी केंद्र के सफल संचालन हेतु नई मार्गदर्शिका निम्न प्रकार से अधिसूचित की जाती है। इसमें टोटल एक से तेरह नियम है। नियम एक, इसमें परिभाषाएँ हैं जो इस प्रकार हैं। इस मार्गदर्शिका में जब तक संदर्भ में हो अन्यथा अपेक्षित न हो। क, आंगनबाड़ी केंद्र से अभिप्रेत है आईसीडीएस अंतर्गत बाल विकास परियोजना के क्षेत्राधीन गांव, टोला, वार्ड अंतर्गत जनसंख्या के आधार पर निर्धारित चौहद्दी में स्वीकृत आंगनबाड़ी केंद्र। ख, सेविका सहायिका से अभिप्रेत समेकित बाल विकास सेवा योजना के आंगनबाड़ी केंद्र के लिए सेविका सहायिका के कार्य हेतु चयन महिला। ग, वार्ड सदस्य या पंच से अभिप्रेत है बिहार पंचायत राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के उपबंधों के अधीन किसी ग्राम पंचायत का निर्वाचित वार्ड सदस्य या पंच। वार्ड आयुक्त से अभिप्रेत है बिहार नगरपालिका अधिनियम 2007 के उपबंधों के अधीन किसी नगर निगम, नगर परिषद अथवा नगर पंचायत के किसी वार्ड शहरी क्षेत्र के लिए का निर्वाचित वार्ड आयुक्त। वार्ड की आम सभा से अभिप्रेत है किसी वार्ड अंतर्गत स्थिति स्थित आंगनबाड़ी केंद्र हेतु आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के चयन के लिए उस केंद्र के पोषक क्षेत्र के सभी वयस्क सदस्यों का आम सभा। कोरम कोरम से अभिप्रेत है वार्ड के आम सभा के संदर्भ में मैपिंग पंजी में दर्ज वयस्क महिला एवं पुरुष की संख्या के कम से कम 10% व्यक्तियों की उपस्थिति। दो, चयन समिति के संदर्भ में चयन समिति के सदस्यों में से दो सदस्यों की उपस्थिति, लेकिन सदस्य सचिव की उपस्थिति अनिवार्य होगी। छः, बाहुल्य वर्ग से अभिप्रेत है आंगनबाड़ी केंद्र के पोषक क्षेत्र अंतर्गत लाभार्थी परिवारों में सबसे अधिक जनसंख्या वाला वर्ग जाति समूह जिसे बिहार सरकार की विभिन्न अधिसूचनाओं संकल्पों द्वारा संपोषित किया गया तथा अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति अंतर्गत पिछड़ा वर्ग अल्पसंख्यक सहित, पिछड़ा वर्ग अल्पसंख्यक सहित तथा सामान्य वर्ग अल्पसंख्यक सहित। इसके बाद जो है चयन समिति से अभिप्रेत है किसी वार्ड में आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के चयन हेतु गठित त्रिस्तरीय समिति जिसमें ग्रामीण क्षेत्र में संबंधित पंचायत के वार्ड सदस्य अध्यक्ष, वार्ड पंच उपाध्यक्ष एवं शहरी क्षेत्र में वार्ड आयुक्त अध्यक्ष, संबंधित प्रखंड विकास पदाधिकारी द्वारा मनोनीत सदस्य पर्यवेक्षकीय स्तर के सरकारी कर्मचारी, उपाध्यक्ष एवं संबंधित महिला पर्यवेक्षिका सदस्य सचिव शामिल है। पोषक क्षेत्र से अभिप्रेत है किसी आंगनबाड़ी केंद्र का पोषक क्षेत्र और इसमें मैपिंग पंजी में शामिल परिवारों का ही घर होगा। मैपिंग से अभिप्रेत है पंचायत चुनाव, नगर निकाय चुनाव के लिए प्रकाशित अंतिम मतदाता सूची के अनुसार किसी वार्ड की मतदाता सूची में शामिल मतदाताओं के संबंध में विहित प्रपत्र में सूचनाओं का सृजन एवं संधारण।
दो, इसका नियम दो है मैपिंग। किसी आंगनबाड़ी केंद्र की मैपिंग संबंधित महिला पर्यवेक्षिका के द्वारा पंचायत चुनाव, नगर निकाय चुनाव के लिए प्रकाशित अंतिम मतदाता सूची के आधार पर संबंधित वार्ड अंतर्गत पोषक क्षेत्र की मतदाता सूची में शामिल मतदाताओं के संबंध में निम्न वर्णित प्रपत्र में घर घर जाकर सूचनाओं का सृजन किया जाएगा। मैपिंग के क्रम में किसी भी परिस्थिति में पोषक क्षेत्र, शहरी क्षेत्र हेतु वार्ड ग्रामीण क्षेत्र की सीमा का उल्लंघन नहीं किया जाना है। और ये मैपिंग पंजी इसका प्रारूप इस प्रकार है। क्रम संख्या, आंगनबाड़ी केंद्र का नाम, संबंध गांव, टोला, मोहल्ले का नाम, वार्ड संख्या तीन, तीन में और चार में है ओ के के सेवा क्षेत्र की चौहद्दी, उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम। इसके पाँच में है परिवार के मुखिया का नाम, पिता या पति का नाम, पंचायत नगर निकाय के लिए प्रकाशित अंतिम मतदाता सूची गिर संख्या। उसके बाद पंचायत नगर निकाय के लिए प्रकाशित अंतिम मतदाता सूची क्रम संख्या आठ। उसके बाद है नौ में आरक्षण कोटि, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अति पिछड़ा पिछड़ा वर्ग, सामान्य जाति का नाम सहित वयस्क सदस्यों की संख्या। इसका पुरुष है दस में, स्त्री ग्यारह में। लाभुक परिवारों के सदस्यों की संख्या है, पुरुष है या स्त्री है बारह तेरह। इसके अलावा जीरो यानी सात से अठारह साल के किशोरी की संख्या, जीरो से तीन साल के बच्चों की संख्या, तीन से छः साल के बच्चों की संख्या और अभियुक्ति यानी टोटल मैपिंग पंजी में एक से सोलह इसमें खाना है जिसमें सबों का भरा हुआ रहेगा। वार्ड सदस्य का नाम एवं हस्ताक्षर सहित ग्रामीण महिला पर्यवेक्षी का नाम एवं हस्ताक्षर यानी मैपिंग पंजी में वार्ड सदस्य का और महिला पर्यवेक्षिका का हस्ताक्षर भी रहेगा। वार्ड आयुक्त का नाम एवं हस्ताक्षर शहरी क्षेत्र के हेतु। मैपिंग पंजी को अंतिम रूप देने के पूर्व महिला पर्यवेक्षिका के द्वारा इसे बाल विकास परियोजना पदाधिकारी के कार्यालय, वार्ड पंचायत कार्यालय, वार्ड आयुक्त, नगर निकाय परिषद कार्यालय, अन्य सार्वजनिक स्थानों पर एक सप्ताह तक प्रकाशित किया जाएगा एवं आपत्ति का निराकरण एक सप्ताह में करने के पश्चात उसे अंतिम रूप दिया जाएगा, जिसकी एक प्रति बाल विकास परियोजना कार्यालय में सुरक्षित रखी जाएगी। मैपिंग पंजी में किसी परिवार के छूट जाने पर महिला पर्यवेक्षिका को जिम्मेवार माना जाएगा, जिसके लिए उसके विरुद्ध आवश्यक कार्रवाई की जाएगी। इसका नियम तीन, सेविका सहायिका के लिए उम्र। आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के चयन हेतु रिक्ति के प्रकाशन की तिथि को उनकी उम्र न्यूनतम 18 वर्ष तथा अधिकतम उम्र सीमा 40 वर्ष होगी, जिसका मूल प्रमाण पत्र उसके द्वारा आम सभा में ही उपलब्ध कराया जाएगा। आंगनबाड़ी सेविका सहायिका अधिकतम पैंसठ वर्ष की उम्र तक कार्य कर सकेंगी, जिसके पश्चात वह स्वतः सेवा मुक्त हो जाएंगी। इसका नियम चार, शैक्षणिक योग्यता। आंगनबाड़ी सेविका के चयन हेतु शैक्षणिक योग्यता मैट्रिक अथवा समकक्ष अतिरिक्त विषयों को छोड़कर जिसे मानव संसाधन विकास विभाग द्वारा पंचायत शिक्षक नियोजन हेतु मान्यता दी गई हो उत्तीर्ण होगी। अधिक योग्यता के लिए कोई प्राथमिकता नहीं दी जाएगी। आंगनबाड़ी सहायिका के लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता आठवीं उत्तीर्ण होगी। आंगनबाड़ी सहायिका के चयन में विधवा अभ्यर्थी को प्राथमिकता दी जाएगी। बाहुल्य वर्ग से विधवा अभ्यर्थी के नाम नहीं रहने पर क्रमानुसार अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अति पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक सही पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक सहित सामान्य वर्ग, अल्पसंख्यक सहित अल्पसंख्यक सहित के विधवा उम्मीदवार को चयन चयनित किया जाएगा। इसमें से किसी भी अभ्यर्थी के उपलब्ध नहीं होने पर मेधा अंक के आधार पर सर्वोच्च मेधा अंक वाले अभ्यर्थी को चयनित किया जाएगा। अधिक योग्यता के लिए कोई प्राथमिकता नहीं दी जाएगी। आंगनबाड़ी सहायिका के लिए अन्य अर्हताएँ आंगनबाड़ी सेविका के लिए निर्धारित अर्हताओं के अनुरूप होगी। कोई भी आवेदिका यदि साक्ष्य स्वरूप प्रमाण पत्र आदि की छायाप्रति देती है तो वह स्व अभिप्रमाणित होनी चाहिए। नियम पाँच, मतदाता एवं निवासी होने की योग्यता। आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के अभ्यर्थी को मैपिंग पंजी के अनुरूप संबंधित वार्ड पोषक क्षेत्र का निवासी एवं मतदाता होना अनिवार्य होगा अथवा आवेदिका के पति ससुर का नाम संबंधित वार्ड की मतदाता सूची में अंकित होना अनिवार्य होगा। यदि आवेदिका का घर भौतिक रूप से रिक्ति वाले वार्ड पोषक क्षेत्र में है और वह वहां रह रही है, लेकिन उसका नाम अंतिम पंचायत चुनाव, अंतिम नगर निकाय चुनाव मतदाता सूची में यदि किसी कारण छूट गया है तो उसका या उसके पति या ससुर का नाम अंकी अंतिम पंचायत का चुनाव, अंतिम नगर निकाय चुनाव के ठीक पूर्ववर्ती पंचायत चुनाव, पूर्ववर्ती नगर निकाय चुनाव की अंतिम मतदाता सूची में अवश्य अंकित होना चाहिए। छः, अयोग्य अयोग्यता आवेदिका जिनकी आय बारह हजार बारह हजार रुपया उससे ज़्यादा है, जनप्रतिनिधि संबंधित प्रखंड के जन वितरण प्रणाली विक्रेता चयन के लिए अयोग्य होगी। यदि किसी अभ्यर्थी को किसी न्यायालय से दंडित किया गया हो तो उसे भी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के पद के लिए चयनित नहीं किया जाएगा। नियम सात, आवेदक पत्रों की प्राप्ति। आंगनबाड़ी सेविका सहायिका का पद किसी कारण से रिक्त होने पर जिला प्रोग्राम पदाधिकारी के द्वारा रिक्ति को भरने के लिए राज्य के दो प्रमुख हिंदी दैनिक समाचार पत्रों में विज्ञापन तथा सार्वजनिक स्थलों पर प्रकाशन उचित माध्यम से कराया जाएगा, जिसमें आवेदन प्राप्त करने हेतु पंद्रह दिनों का समय दिया जाएगा। विज्ञापन में आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के चयन की अर्हताओं एवं वार्ड की आम सभा के चयन तिथि समय का उल्लेख रहेगा। विहित प्रपत्र में आवेदन पत्र संबंधित बाल विकास परियोजना पदाधिकारी के कार्यालय में जमा किए जाएंगे, जिनका प्रपत्र संलग्न किया जा रहा है। परिशिष्ट एक। या साथ ही यदि किसी कारणवश उक्त निर्धारित तिथि को चयन नहीं हो पाता है तो अगले सप्ताह के उसी दिन अवकाश की स्थिति में अगले कार्य दिवस व समय को वार्ड की आम सभा की बैठक निर्धारित होगी और उक्त बैठक में कोरम की आवश्यकता नहीं होगी। सेविका सहायिका चयन हेतु यदि चयन समिति के अध्यक्ष उपाध्यक्ष के द्वारा पदासीन रहने के बावजूद आम सभा की पहली तिथि अथवा दूसरी तिथि को बैठक नहीं की जाती है अथवा चयन समिति के अध्यक्ष उपाध्यक्ष का पद रिक्त है अथवा आम सभा का दो बार आयोजन होने के बाद किसी कारण से यदि चयन कार्य पूर्ण नहीं हो पाता है तो ऐसी परिस्थिति में जिला प्रोग्राम पदाधिकारी द्वारा एक विशेष आम सभा की तिथि निर्धारित की जाएगी, जिसकी अध्यक्षता अनुमंडलीय पदाधिकारी उनके द्वारा नामित पदाधिकारी के द्वारा की जाएगी। इसका नियम आठ। कोरम महिला पर्यवेक्षिका के द्वारा आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के चयन हेतु बुलाई गई आम सभा की पंजी तैयार की जाएगी, जिसमें मैपिंग पंजी के कम से कम 10 प्रतिशत वयस्कों की उपस्थिति से कोरम निर्धारित होगा। नौ, आम सभा आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के चयन के लिए प्रकाशित विज्ञापन में निर्धारित तिथि एवं स्थल पर आम सभा चयन समिति के अध्यक्ष की अध्यक्षता में की जाएगी। अध्यक्ष की अनुपस्थिति में उपाध्यक्ष की अध्यक्षता में आम सभा की जाएगी एवं इसकी वीडियोग्राफी कराई जाएगी। सेविका सहायिका के चयन हेतु आवेदन पत्र प्राप्ति के पश्चात एक सप्ताह के अंदर संबंधित महिला पर्यवेक्षिका एवं बाल विकास परियोजना पदाधिकारी के संयुक्त हस्ताक्षर से एक औपबंधिक मेधा सूची का प्रकाशन जिले के वेबसाइट बाल विकास परियोजना कार्यालय प्रखंड कार्यालय के सूचना पट पर एक सप्ताह के लिए किया जाएगा। तत्पश्चात आम सभा में यदि दावा आपत्ति प्राप्त होती है तो आम सभा में ही उसका निराकरण किया जाएगा। आम सभा में चयन के क्रम में सर्वोच्च मेधा अंक का प्रतिशत वाले अभ्यर्थी को चयनित कर चयन पत्र महिला पर्यवेक्षिका द्वारा मुहरित एवं हस्ताक्षरित कर स्थल पर निर्गत किया जाएगा, जिसकी एक प्रति बाल विकास परियोजना कार्यालय में रक्षित की जाएगी। मेधा अंक का प्रकाशन प्रतिशत समान होने पर अधिक उम्र के अभ्यर्थी को प्राथमिकता दी जाएगी। चयन हेतु तैयार पैनल की मान्यता चयन की तिथि से एक वर्ष की अवधि तक के लिए रहेगी। विधवा एवं दिव्यांग को मेधा अंक के प्रतिशत में पाँच अंक जोड़ कर मेधा अंक की गणना की जाएगी। न्यूनतम दिव्यांग चालीस परसेंट होनी चाहिए एवं उसे आंगनबाड़ी केंद्र के कार्यों के लिए सक्षम होना चाहिए। सक्षम प्राधिकार से निर्गत दिव्यांगता प्रमाण पत्र ही मान्य होगा। यदि बाहुल्य वर्ग से मैट्रिक उत्तीर्ण आंगनबाड़ी सेविका के अभ्यर्थी उपलब्ध नहीं होते हैं तो क्रमानुसार अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अति पिछड़ा वर्ग अल्पसंख्यक सहित, पिछड़ा वर्ग अल्पसंख्यक सहित, सामान्य वर्ग अल्पसंख्यक अल्पसंख्यक सहित के उम्मीदवार को चयनित किया जाएगा। चयन के बैठक की कार्यवाही की मूल प्रति महिला पर्यवेक्षिका द्वारा संबंधित बाल विकास परियोजना कार्यालय एवं एक प्रति संबंधित जिला प्रोग्राम पदाधिकारी कार्यालय में समर्पित किया जाएगा। इसका नियम दस। प्रमाण पत्रों का सत्यापन एवं जांच। मूल प्रमाण पत्रों के आधार पर आम सभा द्वारा चयनित आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के प्रमाण पत्रों की जांच चयन की तिथि से साठ दिनों के अंदर बाल विकास परियोजना पदाधिकारी द्वारा कराया जाएगा। चयनित आंगनबाड़ी सेविका सहायिका को प्रशिक्षण में भेजा जाएगा, परंतु मानदेय का भुगतान प्रमाण पत्रों की जांच सत्यापन के पश्चात ही किया जाएगा। यदि 45 दिनों के अंदर संबंधित निर्गत प्रमाण पत्र से प्रमाण पत्र सत्यापित नहीं होता है तो बाल विकास परियोजना पदाधिकारी स्वयं जाकर अथवा अपने अधीनस्थ नियमित कर्मी को भेजकर सत्यापित कराएगी। मूल प्रमाण पत्र फर्जी या गलत पाए जाने की स्थिति में अभ्यर्थी को चयन मुक्त करते हुए उनके विरुद्ध आवश्यक विधि सम्मत कार्रवाई की जाएगी। जिला प्रोग्राम पदाधिकारी यह सुनिश्चित करेंगे कि ऐसे मामलों का सत्यापन निर्धारित समय सीमा के अंदर अनिवार्य रूप से हो जाए। बिना प्रमाण पत्र सत्यापन के आंगनबाड़ी सेविका सहायिका को मानदेय का भुगतान नहीं किया जाएगा। ग्यारह, चयन संबंधी शिकायत पत्र का निष्पादन। चयन से असंतुष्ट परिवादी आम सभा की तिथि से एक माह के अंदर बाल विकास परियोजना कार्यालय में अपना परिवाद दे सकते हैं, जिसके साथ साक्ष्य एवं शपथ पत्र देना अनिवार्य होगा। चयनित आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के संबंध में कोई भी शिकायत की सूचना प्राप्त होने पर बाल विकास परियोजना पदाधिकारी प्राप्त शिकायतों का निष्पादन दोनों पक्षों की सुनवाई कर अनिवार्य रूप से 30 दिनों के भीतर सुस्पष्ट एवं मुहर आदेश पारित करेंगे। यदि निर्दिष्ट समय सीमा के अंदर आदेश पारित नहीं होता है तो परिवाद स्वतः अपीलीय पदाधिकारी के पास अग्रसारित हो जाएगी और संबंधित बाल विकास परियोजना पदाधिकारी के विरुद्ध नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। बारह, अपील बाल विकास परियोजना पदाधिकारी के द्वारा पारित आदेश के विरुद्ध तीस दिनों के भीतर जिला प्रोग्राम पदाधिकारी के यहाँ प्रथम अपील दायर की जा सकेगी। अपील दायर होने की तिथि से 45 दिनों के भीतर जिला प्रोग्राम पदाधिकारी मुखर आदेश पारित करेंगे। जिला प्रोग्राम पदाधिकारी के द्वारा पारित आदेश के विरुद्ध तीस दिनों के भीतर संबंधित प्रमंडल के प्रमंडलीय आयुक्त के यहाँ पुनरीक्षण अपील दायर की जा सकती है तथा उसके द्वारा पारित आदेश अंतिम आदेश होगा। जिला प्रोग्राम पदाधिकारी द्वारा सौ समय आदेश पारित नहीं करने की स्थिति में परिवाद स्वतः प्रमंडलीय आयुक्त के यहाँ अग्रसारित हो जाएगी और संबंधित जिला प्रोग्राम पदाधिकारी के विरुद्ध नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। इसका नियम तेरह, त्याग पत्र। आंगनबाड़ी सेविका सहायिका बाल विकास परियोजना पदाधिकारी को एक माह की पूर्व सूचना पर अपने पद से लिखित त्याग पत्र दे सकती है, जिस पर बाल विकास परियोजना पदाधिकारी द्वारा अविलंब निर्णय लिया जाएगा। उनके द्वारा निर्णय नहीं लिए जाने की स्थिति में त्याग पत्र समर्पित किए जाने की तिथि से एक सप्ताह के बाद इसे स्वतः प्रभावी माना जाएगा, मान लिया जाएगा। त्याग पत्र देने वाली आंगनबाड़ी सेविका सहायिका को तीन वर्षों तक पुनः बहाली का कोई अधिकार प्राप्त नहीं होगा। तो इस प्रकार से ये आंगनबाड़ी सेविका सहायिका चयन मार्गदर्शिका 2019 का ये विवरणी है। समय समय पर क्या होता है कि आंगनबाड़ी सेविका सहायिका चयन मार्गदर्शिका समय के अनुकूल बदलते रहता है। तो ये आंगनबाड़ी सेविका सहायिका चयन मार्गदर्शिका 2019 है। तो मैं आशा उम्मीद करता हूँ कि ये जो भी आंगनबाड़ी सेविका या सहायिका हैं, उनको अगर ऐसा लगे कि इसमें उनको कुछ ज्ञानवर्धक, उनको कुछ बातें लगी हैं, तो उनसे मैं निवेदन करता हूं कि आप इस चैनल को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और आंगनबाड़ी सेविका सहायिका चयन मार्गदर्शिका 2019 में आपको क्या इसमें क्या आपको अच्छाई लगा, कृपया आप कमेंट करें। और आशा उम्मीद करता हूं कि इसी प्रकार का अगर आपको नोटिफिकेशन चाहिए तो इस चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें, ताकि संबंधित नोटिफिकेशन आपके पास खुद जाए। तो मैं ये चैनल देखने के लिए सेविका सहायिका या अन्य को धन्यवाद देता हूं। ये चैनल देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।